इस कहानी में एक बुड़ा आदमी तीन कुहारी लड़कियों को कली से फूल बना देता है फिर वो तीनों लड़कियां एक लड़के के लिए अपनी गुफाओं का दर्बाजा खोल देती हैं मूवी के स्टार्ट होते ही हम बीरान जंगल देखते हैं जहां पर तीन बेहने अपने डेट के साथ रहती हैं इन्होंने बाहर की दुनिया नहीं देखी थी सबसे छोटी बेटी का नाम नीना और बड़ी बेटी का नाम माया था जो काफी सुन्दर थी और बीच बाली बेटी का नाम रिया था और ये कम बोलने बाली लड़की थी ये तीनों बेटी जंगल में अपने फादर एगनों के साथ खेती करके अपना गुजारा करती थी इन तीनों बहनों में काफी जादा प्यार था और ये खुब सारी मौज मस्ती भी करती थी एक दिन हम देखते हैं पास के बेटियों को अपनी बेटियों की तरह समझता है और बेटियां भी शूप अपने बाप की तरह समझती थी इस बार शू माया के लिए जोलरी लेकर आया था और बाकी दोनों बेहनों के लिए नए कपड़े करीद कर लाया था माया को जोलरी बहुत पसंद आती है और वो इस इसके बाद ये सबी लोग मिलकर डिनर करते हैं अगले दिन जब एगनो और शू शिकार करने के लिए जाते हैं तब एगनो आगे चल रहा था और शू उसके पीछे फिर शू अपने बैग में से एक जहरी लसाप निकाल कर एगनो की शट में डाल देता है जिसे उसकी मौत हो जाती है और वो फिर उसकी लास को घर पर लेकर आता है जिसे देखकर तीनों बहने बहुत ज़्यादा रोने लगती हैं इसके बाद वो अपनी फादर की लास को दफना देती हैं शू ने ये काम पूरे प्लान के साथ किया था इसके बाद रात में शू माया से कहता है एगन अगले दिन शू अपने सीर पर पट्टी बांद कर गूम रहा था और तीनों बहनों से बात करने कर ट्राइ कर रहा था लेकिन कोई भी बहन उसकी बात नहीं सुनती इसके बाद वो वहाँ से जाने लगता है तबी पीछे से माया उसे अबाज लगाती है और उसकी जॉलरी उस से चला जाता है इसके बाद नीना माया से कहती है अगर तुम्हें वो जोलरी पसंद नहीं थी तो तुम मुझे दे सकती थी और वो कहती है मैं शू के पास जाकर अभी जोलरी बापस लेकर आती हूं और वो उसके पीछे पीछे भागने लगती है माया उसे अबाज लगाती है लेकिन वो उसकी एक बी बात नहीं सुनती, फिर वो शू के पास पहुंच जाती है, और जोली बापस मागती है, शू एक बहुत घरकी खिसम का इंसान था, और वो नीना को कोने में लेकर जाता है, और उसकी जमकर बजाता है, उसने कली को फूल बना दिया था, और वो इसके बाद हम देखते हैं काफी रात हो चुकी थी और नीना अब तक घर पर नहीं आई थी और दोनों बेहने उसे डूंड रही थी कुछ टाइम के बाद नीना घर बापस आती है और एक जगा पर बैठ कर रोने लगती है और माया को सारी कहानी बता देती है जिसे सुनकर माया को ब नहाने की तैयारी कर रही थी जैसे ही यू की नजर उस पर पढ़ती है वो चुपकर उसे देखने लगता है नीना को भी पता चल गया था कोई उसे चुपकर देख रहा है और वो शोर मचाने लगती है यू शोर सुनकर बहां से भागने लगता है तब ही नीना की दोनों बह बढ़ने बहाँ पर आ जाती है फिर तीनों बहने मिलकर यू को मारने लगती है। यू उन्हें बताता है मैं शू का बती जाहूं और उसने मुझे गुलाम बना कर रखा था। कल रात पर रिशान होकर मैंने उसकी हत्या कर दी और पुलिस से बचने के लिए मैं यहां पर आ ग यू भी अपना गोड़ा उसके गुफा में दोड़ाता है जब से नीना को पता चला था उसके साथ जबरदस्ती करने वाले को यू ने मार दिया है वो उसकी तरफ अट्रेक्ट होने लगी थी ऐसे ही कुछ दिन और बीत जाते हैं और नीना यू के साथ काफी ज़ादा टाइम स्पैंट करने लगी थी और अपनी बेहनों के सोने के बाद वो रोज रात को यू के पास आ जाती थी और उसे जम कर खुदाई करने का मौका देती थी एक रात रिया की आँख खुल जाती है और वो नीना को ना देखकर उसे ढूणने लगती है फिर हम देखते हैं माया की भी आँख खुल जाती है और वो दोनों बेहनों को ढूणने लगती है रिया धीरे धीरे यू की घर की तरफ बढ़ रही थी और माया भी उन दोनों बेहनों को ढूण रही थी इधर नीना अपना काम खतम करके यू के घर से चुपके से निकल जाती है और रिया फिरी यू के घर पहुँच जाती है और यू से कहने लगती है मुझे तुम पहले दिन से ही पसंद हो और फिर वो अपने कपले उतार कर अपनी गुफा का नमकीन पानी यू को टेस्ट कराती है यू अपना गोड़ा उसकी गुफा में दोडाता है तब ही बहाँ पर माया भी पहुँच जाती है और वो उन दोनों को कांड करता हुआ देखती है ये देखकर उसकी भी गुफा से पानी आने लगता है और उसके पूरे बदन पर आग लग जाती है फिर वो घर आकर जल्दी से अपने बदन पर पानी डालती है और अपनी आपको ठंडा करती है इसके बाद हम देखते हैं अगली रात को माया अपनी दोनों बहनों के सोने का इंतिसार कर रही थी उनके सोने के माया उटकर यू के घर चली जाती है और वो यू के घर जाकर उससे कहती है तुम यहां से चले जाओ लेकिन यू कहता है मैं तुमसे प्यार करता हूँ और तुमसे शादी करना चाता हूँ माया उससे सादी करने के लिए मान जाती है और अपनी टांगे फैला कर उसके नीचे लेट जाती है यू फिर अपने घोड़े को खड़ा करता है और इसके गुफा में दोडाता है अब तीनों बेहने एकी लड़के से खुदाई करवा रही थी और तीनों ही उससे प्यार करने लगी थी तीनों ही बेहनों को एक दूसरे का सच पता था लेकिन फिर भी वो इस बात को लेकर चुप थी अब फैसला यू को करना था कि उसे किस बेहन के साथ साधी करके खुदाई करनी है कुछ दिनों के बाद माया और यू शादी कर लेते हैं और माया अपना घर छोड़कर यू के घर पर ही रहने लगती है ये दोनों शिकार और खेती करके अपना घुजारा करने लगे थे दूसरी तरफ रिया और नीना भी खेती और शिकार करके अपना घुजारा कर रही थी कुछ महीनों के बाद माया यू को बताती है मैं प्रेगनेंट हूँ ये सुनकर यू बहुत खुश होता है फिर एक दिन माया अपनी दोनों बेहनों के पास आती है नीना माया को देखकर खुश होती है लेकिन रिया उससे नाराज थी क्योंकि रिया भी यू से शादी करना चाहती थी इसके बाद माया उन दोनों को बताती है मैं मा वनने वाली हूँ और अपने बच्चे के अच्छे भविस्ट के लिए हम दोनों जंगल छोड़कर शहर जा रहे हैं उसकी बाते सुनकर दोनों बहने रोने लगती हैं क्योंकि उन्हें पता था अब माया शहर से कभी वापस नहीं लोटेगी इसके बाद हम देखते हैं रात होने के बाद रिया यू का गोड़ा चुरा लेती है क्योंकि वो नहीं चाती थी माया और यू जंगल चोड़कर शहर जाएं इसलिए उसने यू का गोड़ा चुराया था अगली सुबह जब माया और यू शहर जानी की तैयारी कर रहे थे तब यू को अपना गोड़ा दिखाई नहीं देता फिर वो जंगल में अपना गोड़ा ढोड़ने लगता है माया को अपनी दोनों बहनों पर शक होता है और वो उनसे जाकर पूँचती है दूसरी तरफ यू जंगल में एक जाल में फस जाता है और जंगल में फिर तूफान आने लगता है नीना ये देखकर एक सेव जगा जाने लगती है जबकि माया और रिया आपस में जगड रही थी यू अपना छुरा निकल कर रसी तो काट देता है लेकिन नीचे गिर कर मर जाता है इधर दोन मुवी एंड हो जाती है अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज इसे लाइक कर दीजे और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में